तो इस video में डिस्कस करते हैं ऐसी पांच चीजें जो आपने अगर अपने 20s में ही सीख ली तो आपको पूरी उम्र मदद करेगी हेल्दी रहने में। तो चलिए बिना समय व्यर्थ किए शुरू करते हैं। हेलो गाइस, एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल Pehle Health पे। सबसे पहला पॉइंट है लर्न Cooking. अगर कोई चीज जो उम्र भर आपका साथ देगी वो है आपका Cooking स्किल। इसकी अच्छी बात यह है कि जितना आप कुक करोगे उतना ही आप इस स्किल में बेहतर होगे, और इतने सारे बेनिफिट्स ऑफर करने की वजह से आज ये हमारा पहला पॉइंट है, जिसका सबसे पहला बेनिफिट है सेविंग मनी। एक रिसर्च के अनुसार फूड डिलीवरी एप्स के थ्रू एक एवरेज ऑर्डर की कीमत होती है 200 से 500 रुपए, और केवल जोमैटो ने कोविड के पहले 200 दिनों में 9 करोड़ से ज्यादा ऑर्डर्स डिलीवर किए। आपने कितने ऑर्डर किए ये कमेंट में हमें जरूर बताना। खैर, फूड ऑर्डर करने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर रोज ज्यादा नमक, स्पाइसेस और तेल से भरपूर फूड्स ऑर्डर करोगे तो हेल्थ प्रॉब्लम्स का न्योता तो स्वाभाविक है, और साथ ही साथ किस क्वांटिटी में इंग्रेडिएंट्स का इस्तेमाल हुआ है वो पता लगाना भी मुश्किल है। तो अगर आप अपनी फिटनेस जर्नी पर हैं और आपकी दाल के ऊपर इतना तेल हो तो उसकी कैलोरीज कैसे कैलकुलेट करोगे? तो बॉटम लाइन ये है कि Cooking सीखना आपके पैसे और हेल्थ दोनों सुरक्षित रखेगा। और भी बहुत से फायदे हैं इसके, जैसे अपनी मील्स खुद प्लान करना, बचे हुए पैसों को सही जगह खर्च करना, दोस्तों यारों को इंप्रेस करना, अलग-अलग रेसिपीज से एक्सपेरिमेंट करना, और सबसे जरूरी अपने फिटनेस गोल्स को एक्यूरेटली ट्रैक करना। और खास करके आपको गॉर्डन रामसे बनने की भी जरूरत नहीं है, जस्ट बेसिक Cooking काफी है शुरुआत के लिए। तो देर किस बात की है, खोलो यूट्यूब और बेल बॉटम का ट्रेलर सर्च करने से पहले सर्च करो इजी ब्रेकफास्ट रेसिपीज। अब आप बोलोगे टाइम किधर है इतना हमारे पास, तो चिंतित मत होइए, वही है हमारा अगला point which is waking up early. मैं जानता हूं ये बहुत बड़ा क्लीशे है, मैं ये भी जानता हूं कि सारे सक्सेसफुल लोग सुबह 4 बजे उठते हैं, और मैं ये भी जानता हूं कि किन रागों और किन साजों पर इंटरनेट के तमाम अखबारों ने सुबह जल्दी उठने वालों की हमदोसना की है, और एक साइज जो सबको फिट हो जाए वो भी मुमकिन नहीं है। लेकिन जब आप पूरे दिन बिजी हो और सबके पास केवल 24 घंटे ही होते हैं तो एक्स्ट्रा टाइम कहां से निकालोगे? सुबह जल्दी उठकर। ये मदद करेगा वो सारी चीजें करने में आपकी जो आपने सोची हैं अभी तक, जैसे मेडिटेट करना, वर्कआउट करना, जॉगिंग जाना, अपना दिन प्लान और ऑर्गेनाइज करना, मील्स रेडी करना, और इतना ही नहीं, सुबह का उगता सूरज और पक्षियों का मधुर संगीत आपके पूरे दिन को पॉजिटिव और एनर्जेटिक रखेगा। लेकिन अब सवाल यह है कि सुबह जल्दी उठे कैसे? तो इसका समाधान बड़ा सिंपल है, रात को जल्दी सोओगे तो सुबह जल्दी उठोगे, और बस कुछ ही दिनों की तो बात है। वो कहते हैं ना, आदतें आसानी से नहीं छूटती, तो बस कुछ ही दिनों की तो मशक्कत है, ये आदत भी लगेगी तो ये भी नहीं छूटेगी। अगला पॉइंट है prioritising health. Classes, lecture, social media, दोस्त, फैमिली, मूवीज, कॉलेज असाइनमेंट्स, ऑफिस डेडलाइंस के चक्कर में एक ही चीज हुई है, हेल्थ बैक सीट पे चली गई है, जिसका मतलब है फिजिकल एक्टिविटी ना होना और प्रॉपर न्यूट्रिशन ना मिलना। और कोविड नाइनटीन ने एक बार फिर हमें हेल्थ के बारे में सोचने को मजबूर कर दिया है। I am sure हमें इससे ज्यादा स्ट्रॉन्ग reminder नहीं चाहिए अपनी हेल्थ को प्राथमिकता देने के लिए। तो सोचो प्रायोरिटाइज कैसे कर सकते हैं। क्या हम सोशल मीडिया, व्हाट्सएप इत्यादि पर कम टाइम लगा सकते हैं? या फैमिली मैन के सीजन 2 के आखिरी 2 एपिसोड अगले महीने देख सकते हैं क्या? या दोस्तों के साथ मनाली का प्लान अक्टूबर में बना सकते हैं क्या? अभी तो वैसे भी बारिशें चल रही हैं। या फिर वीकेंड की पार्टी पोस्टपोन कर सकते हैं क्या? तो बॉटम लाइन यह है कि अगर आप डिस्ट्रैक्शंस खत्म कर दो, you will have time for things that actually matter to you. साथ ही साथ फिटनेस रेज्ड एनर्जी लेवल्स, आलस खत्म, लेस स्ट्रेस, स्ट्रॉन्ग मसल्स, अच्छी नींद और पॉजिटिविटी, इतने सारे बेनिफिट्स। और यही नहीं, लाइफस्टाइल बीमारियों से बचने का सबसे सस्ता इलाज है। सोच लो, डील बुरी नहीं है। अगला पॉइंट है change the way you look at food. आजकल के इतने इंफॉर्मेशन वाले जमाने की सबसे बड़ी समस्या है aggressive marketing by food companies, और जैसे ही आपने एड खत्म करी उसी क्षण आपको वो चीज खानी है। खैर इसमें आपका कसूर नहीं है, वो बनाई ही ऐसे जाती है कि आपके ब्रेन को ट्रिक कर सके so that you desire for that particular product. हालांकि कभी कभार बिरयानी खा लोगे तो कोई गुनाह नहीं हो जाएगा, लेकिन सच तो यह है food is a source of energy and nutrition for the body, that's it. जिसे अपनी एक्टिविटी लेवल के हिसाब से खाना होगा, नहीं तो यही होगा कि हम एक हाथ में मोमोज की प्लेट पकड़े दूसरे हाथ से यूट्यूब पर lose 10 kgs in 10 days search करते नजर आएंगे। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि जैसा खाना आप खाओगे वो डिसाइड करेगा कि आप कितने चुस्त और तंदुरुस्त हो। तो बॉटम लाइन यह है कि फूड आपकी लाइफ की गाड़ी को आगे बढ़ाने का ईंधन है, और जब इसे आप किसी भी तरीके की वर्जिश के साथ जोड़ोगे तो एक जादुई मेल होगा। और आज का आखिरी पॉइंट है Be Minimalistic. कोविड नाइनटीन के चलते हुआ यह है कि हर तीसरे ब्रांड ने अपनी एड्स में इम्यूनिटी डाल दी है। प्रोडक्ट में डाली है या नहीं इसका नहीं पता, तो देयर आर हाई चांसेस कि जब आप शॉपिंग जाओ तो ये प्रोडक्ट्स आपको आकर्षित कर सकते हैं। लेकिन भीड़ को कम करने के लिए it's best you stick to the basics. आपको हेल्दी रहने के लिए फैंसी आइटम्स की जरूरत नहीं है। पुराने और समय की कसौटी पर खरे उतरे खाद्य पदार्थ जैसे फल, सब्जियां, अलग-अलग किस्म के अनाज, दालें, nuts, seeds, milk products, eggs, chicken, fish इत्यादि काफी हैं आपको हेल्दी रखने के लिए। और अगर आप इन चीजों को कंसिस्टेंटली करते हो तो आपकी नींद अच्छी, स्ट्रेस कम और आलस छूमंतर हो जाएगा। वी आर श्योर ये सारी या इनमें से कुछ चीजें आपको ऑलरेडी पता होंगी, and we are not even trying to reinvent the wheel. We are just telling you what works, and as with everything in life there is always a better way to do things. So what activities do you undertake to keep yourself healthy? Do let us know in the comment section. With this thought, I would like to thank you so much for your time, and I would see you in the next video.